अससलाम अलेकुम गाइज, उमीद करता हूँ आप लोग जहां भी होंगे बिल्कुल खैरियत से होंगे हर एक तो चलो आज का व्लोग इस्टार करते हैं तो गाइज, आप लोगों को पता है, हम लोगों के पास सरफ दो गाड़ी हैं, तो अभी आज वो दोनों गाड़ी बिज्जी हैं, क्योंकि दोनों गाड़ी दोनों बाई लेके गया, एक से की लेको वो बड़ा बाई, जस्ट सुबा टाइम मेरे बड़े बाई ने आके मुझ लेको कहाने के लिए घुच को लेता हूा, लेके पहले आप लोगों कितना खूबसुरत व्यूप है, लेकिन गर्मी है, हवा चल रहा है, हवा नहीं, जया है, अगreens मुच्किल से, बाद में आप लोगों नहीं था वो लोग तोड़ा काम में बिजी थे अंदर पिर मैंने एक को बुलाया एक आदमी आया उसने मेरा ओर्डर लिया और यह रहा इनका मेन्यो बुक आप लोग देख सकते हो यहां पे लगा हुआ है तो बस अभी यह आदमी ने मेरा ओर्डर लिया इसने बुला आप 10- सेड़ी होगा तो खेर अभी मैं यहां पे भी बैटके तोड़ा वेट करता हूं 10-15 मिनिट मैं यहां पे भी बैटके का सकता था लेकिन क्या था मुझे वहां पे भी काम था तो पिर मैंने सोचा चलो अभी लेके चलता हूं वहां पे काऊंगा सुकून से तो यहां पे अग वैज । इतना तुक गए howm तुक नहीं गए गर्मी बहुत ज़्यदा गर्मी लगाए गर्मी अपलोग मेरा हाल देख सकते हुशाइद पूरा रेड आप लगों को दिख रहा है अतना ज़्यदा गर्मी यह जाते ही टाइम गर्मी नहीं हो गया तो में इननको साफ करते हैं बाद में खाते हैं तो आप लोगों के पास ऐसे बड़े बोटल नहीं थे तो वह लोगों प्रॉट नहीं देख शक्र्क टो दो हम यह आप ज़िए अब नौट दो यहां पर मिल गए ऐसे दो ड्रिंक या तो यह आफर मैं था मुझे नहीं आया या त तो ये वो लोगों के पास ऐसे बड़े बोटल नहीं थे तो वो लोगों ने ऐसे दो जगा में दिये मतलब छोटे हैं तो इस वचा से वो लोगों ने दो जगा में दिये और दो ये लोगों ने स्ट्रो भी दिये और बाकी ये रहे दो बर्गर मैंने लिए इनके साथ पॉर्गर का लिए तो चलो अभी पर्याइज काते हैं और बिसमिल्ला करके हैं ओये बिसम इदेद काते हैं तो यही farmers कह जाते हैं । मसा आया अब हो गया है नेक्स डे तो कल आप लोगों ने देखा मेरे पास गाड़ी नहीं था तो मैं इतना परेशन था इस वज़ा से क्यूंकि बाई लोग बिजी थे और मैंने खाना भी नहीं काया था आप लोगों ने देखा तो मैं हर दीस तक पैदल गया काना लेने के लिए तो लेकर आगए लेकिं आप लोगों ने देखा गर्मी कितना था मेरा पूरा लेड रेड बाई हो गया और कल पर मुझे लेकर गया मेरा बेन गर तक वो आ गया था रात को तो चलो ऑगर का तो दिन जैसे तैसे करके गुज़र गया लेके आज आप लोगों को पताए मेरे पास दो दो गाडिया है वो कहते हैं ने अल्ला जब देता है तो चपड़ पाड़ के देता है तो आज अल्ला ताला ने मुझे चपड़ पाड़ के दिया दो दो गाडिया है कल मेरे पास एक नहीं था आज अलहमदुलिल्ला दो गाडिया आप लोग भी देखना चाहते हो दोनों गाड़ियां चलो आप लोगों को भी दिखाता हूँ गाड़ी से उतर के जल्दी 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 तो गर्ज यह रहे दोनों गाड़ियां भी आप लोग देख सकते हो यह भी एक है दूसरा वो है तो आप लोग देख सकते हो आज दो दो गाड़ियां कल एक नहीं था तो अभी आप लोग को सोच रहे हो दो दो गाड़ियां मेरे साथ कैसे हैं तो चलो आप लोगों को अंदर तसली से बताऊंगा आज मेरे साथ दो दो गाड़ियां क्यूं है क्यूंकि यहां पर बहुत ज्यादा शोर होता है यहां पास से रोड जा रहा है पिर मेरा आवाज आप लोगों तक सही नहीं पहुंचेगा तो इस वजह से चलो अंदर बैठ के आप लोगों से बाते करता हू कि चलो अंदर चलती है और है अभर घर घर भ Dharma करो मैंने अपने पैसों से दौनों गाड़ियाँ अभी के बिली हैं इसे खुछ रहा हो वैसे दौन बात नहीं वैसे तो खुछ के गाडियाँ है लेकिन माचला अलग लग भाईों के है तो चलो time waste में करते हैं आपकों को बताऊगा तो आप लोगों को भी पता है जो sunny गाड़ी है कभी मैं लेके जाता हूं कभी बढ़ा भाई लेके जाता है तो ड्यूटी तो अलहमदुलेला मैं खेरियत से आके पहुंच गया उसके बाद जब एक बज़ गया आपको पता है मेरा एक बज़े ब्रेक होता है तो मैं गर जाता हूं काना काने के लिए तो जब मैं गाड़ी जाके स्टार्ट कर रहा था एक बज़े तो वो स्टार्ट ही नहीं हो रहा था तो तीन दफ़ा मैंने ट्राई किया स्टार्ट करने के लिए लेकिन वो नहीं हो गया था तो मैंने शकील से भी पूचा इसको क्या हो गया बड़े बाई से भी पूचा ये स्टाट नहीं हो रहा है क्या हो गया इसको तो उसने बोला शायद इसका बैटरी कमज़र है इस वज़ा से ये स्टाट नहीं हो रहा है तो फिर बड़ा भाई तो बहुत दूर जा रहा था बोधब भी पता नहीं किदर और शकील को अल्रेडी काम आ गया था तो शकील भी अपने बड़े गाड़ी के तरफ जा रहा था अपना गाड़ी लेके तो फिर क्या हुआ तो मैंने शकील को यहीं मैसिज बताया कि शकील यह गाड़ी इस्टार नहीं हो रहा है तो शकील ने बोला अभी मैं आपकी तरफ आऊँगा आपको पिक करूँगा हम दोनों एक साथ जाएंगे मेरे बड़े गाड़ी के तरफ मैं अपना बड़ा गाड़ी पिक करूँगा आप ये मेरा कुरोला लेके जाओ समीरा लोगों को स्कूल से लाओ तो बड़ा बाई अल्रेडी बाहर था बड़े गाड़ी के साथ पिर शकील अपना बड़ा गाड़ी लेके गया काम पे तो समीरा लोगों को भी स्कूल से लाना था तो बस मैंने इस शकील का कुरोला लेके पिर गया समीरा लोगों के स्कूल वो लोगों को भी अलहमदुलेला स्कूल से पिक करके लाया गर गर में लाया तो I think तीन बज़ गया था ऐसा कुछ बज़ गया तो फिर काना का के तोड़ा रेस्ट करके फ्रेश होके तो फिर अभी पांच बज़ गया तो मैं यहां पर आ गया तो वो गाड़ी खराब हो गया पहले सनी वो तो मैंने इधर ही चोड़ दिया शाम को बाई हैं तो इस तरीके से आज मेरे पास दो गाड़ी हो गए वो कहते हैं ना जब अल्ला देता है तो चपट पाड़ के देता है आप लोगों ने भी कल देखा मेरे पास गाड़ी नहीं था मैं कितना दूर पैदल गया काना लेने के लिए गर्मी के अंदर लेकिन आज अलहम्द के साथ ये बात शेयर करना था तो गर्स चलो अभी गाड़ी जाके चेक करते हैं शायद अभी स्टार्टो क्यों कि हम लोग ने काफी देर तक उसको ऐसे ही चोड़ा उस टाइम मैं जब गर जा रहा था तो एक बज रहा था तो अभी रात का नौ बज गया तो अभी जाके चेक करते हैं शायद इस्टार्टो याला मदद अब इसमिल्ला रामान रेंग नहीं गाइस अभी भी नहीं स्टार्ट हो रहा है मैं सोचा शायद इतना गंठा रैस्ट क्या हो सकता है अभी नेंच से जागे लेकिन अभी तक हैस हो रहा है तो अभी कोई हल नहीं है इसको गर तक ले जाने का मैं तो शगिल वाले गाड़ी के साथ जाओंगा पहले मैं सोचा अगर यह सही हो गया तो फिर भाई इसको लेके जाएगा तो चलो मैं तो अभी जाओंगा गर क्योंकि मेरा ड्यूटी खतम हो गया रात का नौ बज गया मैं तो जा रहा हूंगर जस्ट वो लोगों को बस मैसेज एक करूंगा उसके बाद देखते हैं वो लोग क्या बोलते हैं जैसे मैं गाड़ी से उतर गया मुझे दिख गया चांद चलो आप लोगों को वी दिखा अधिया अधिया नमासलाँ चलो अब ही सारे लाइट बंद करके निकलते हैं गर के लिए अफ्यू इंचिस लेड़ तो गई अभी भाई ने खुद मुझे मेसेज किया था वर्टसब पे डारक्ट कॉल किया लेकि मैंने उसका कॉल पे रेसीम नहीं किया ना वर्टसब का मे वाइल यहां पे पड़ा हुआ था मैं गया दा उधर गाड़ी को देखने के लिए मैं सोचा शायदे स्टार्ट होगा स्टार्ट तो नहीं हो गया आप लोगों ने भी देखा तो अभी पिर मैंने उसको खुद मैसेज किया तो उसने बोला आप यह गाड़ी वहीं पे करें कोमेट करें और मेरे चैनल को लाजम सबस्क्राइब करें अलाव वेज